हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel dear learners में। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे Science के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, यानी पेपर टू CTET के Science के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे आज की क्लास में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, सिराओं के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। सिराओं का मतलब जो हमारे शरीर में सिराएं और धमनी होती हैं जिनका काम यानी रक्त को ले जाना और हृदय से लाना होता है, तो उनके बारे में आपको बताना है। सिराओं के विषय में नीचे दिए गए कथन पर विचार कीजिए। सिराएं CO2 समृद्ध रुधिर को शरीर के सभी भागों से वापस हृदय में ले जाती हैं। तो ये कथन सही है कि गलत आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए यहाँ पर ये जो ऑप्शन है यानी ये जो नंबर दिए हुए हैं ये यहाँ पर गलत दिए हुए हैं, तो सबसे पहले इनको सही करना है। ये देखिए ये क्वेश्चन है, सिराओं के विषय में कथन पर विचार कीजिए। ए आपका ये वाला होगा, बी आपका ये होगा और सी ये होगा। डी कोई भी ऑप्शन नहीं है क्योंकि किसी भी ऑप्शन में डी नहीं है। तो इस प्रकार से ए बी सी है, थोड़ी सी यहाँ पर मिस्टेक है टाइपिंग की। तो देखिए सबसे पहली ए नंबर है जो यानी सिराएं CO2 समृद्ध रुधिर को शरीर के सभी भागों से वापस हृदय में ले जाती हैं। बिल्कुल सही बात है, शरीर से हृदय यानी शरीर से रक्त को हृदय में पहुंचाने का कार्य होता है सिराओं का। फिर यहाँ पर सिराओं की जो भित्तियां हैं वो मोटी होती हैं, तो ये जो हमारा कथन है ये सही नहीं है। जो सिराओं की भित्तियां हैं वो पतली होती हैं और जो धमनियों की भित्तियां होती हैं वो यहाँ पर मोटी होती हैं, तो ये कथन सही नहीं है। फिर आता है सिराओं में ऐसे वाल्व होते हैं जो रुधिर को केवल हृदय की ओर प्रवाहित होने देते हैं, तो ये बात भी हमारी सही है। यानी यहाँ पर जो हमारा सही आंसर होगा वो होगा ए और सी। ए और सी हमारा सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। जिंक एल्यूमिनियम से अधिक सक्रिय है, कॉपर फेरस सल्फेट विलयन से आयरन को विस्थापित कर सकता है। तो देखिए कोई भी या हम कह लें ये विलयन जो कॉपर फेरस सल्फेट का है ये आयरन को तभी विस्थापित कर पाएगा जब ये आयरन से ज़्यादा यहाँ पर सक्रियता इसकी होगी, ये ज़्यादा सक्रिय होगा तभी ये उसको विस्थापित कर पाएगा। तो देखिए जितने भी यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए हैं सभी के अनुसार से हम आपको यहाँ पर एक क्रम बताते हैं सक्रियता का, जिससे आप अच्छी तरीके से चीज़ों को समझ पाएंगे। तो देखो देखिए सबसे पहले है एल्यूमिनियम, फिर है यहाँ पर जिंक और आयरन और सीयू। इन चारों की बात ही इन चारों ऑप्शन में की गई है। वैसे तो आपको क्रम में कई सारे तत्व देखने को मिलेंगे। तो यानी एल्यूमिनियम की जो सक्रियता है वो यहाँ पर सबसे अधिक होगी, उसके बाद जिंक की, आयरन की और फिर कॉपर की। देखिए कॉपर फेरस सल्फेट विलयन से आयरन को विस्थापित कर सकता है, तो ये हमारा कथन गलत हो जाएगा। फिर है जिंक एल्यूमिनियम से अधिक सक्रिय, तो आप देख सकते हैं जिंक एल्यूमिनियम से कम सक्रिय है। फिर आता है आयरन कॉपर सल्फेट विलयन से कॉपर को विस्थापित कर सकता है, परंतु एल्यूमिनियम सल्फेट से एल्यूमिनियम को विस्थापित नहीं कर सकता। तो यहाँ पर देखिए यही आंसर हमारा सही होगा, क्योंकि जो आयरन है वो कॉपर से ज़्यादा सक्रिय है तो वो कॉपर को विस्थापित कर सकता है, लेकिन एल्यूमिनियम से कम सक्रिय इसलिए एल्यूमिनियम को वो विस्थापित नहीं कर सकता। ये ऑप्शन हमारा सही है। उसके बाद आता है एल्यूमिनियम फेरस सल्फेट विलयन से आयरन को विस्थापित नहीं कर सकता, तो ये गलत बात है। जो एल्यूमिनियम है वो यानी फेरस सल्फेट विलयन से आयरन को विस्थापित कर सकता है। तो तीन हमारे गलत हो गए और एक हमारा आंसर यहाँ पर सही हो गया। अगला क्वेश्चन है, सौर परिवार के आठ ग्रहों में से छह ग्रह अपने अक्षों पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करते हैं। तो देखिए अगर हम बात करें जो हमारे आठ ग्रह हैं उनमें से जो छह हैं जिनमें हमारी पृथ्वी भी शामिल है, ये पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करते हैं। इसका मतलब ये है कि हमें सूर्य सुबह उगता हुआ कहाँ दिखाई देता है, पूर्व दिशा में, और सूर्य छिपता कहाँ है, पश्चिम दिशा में। लेकिन दो ग्रह ऐसे हैं जहां पर जो सूर्योदय है वो पश्चिम दिशा से होता है, यानी अपने घूर्णन अक्षों पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करते हैं। दो ग्रह ऐसे कौन से हैं आठ में? और इस प्रकार से भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है वनडे एग्जाम्स में। अगर हम देखते हैं इसी का एक ही क्वेश्चन ये भी बनाया जा सकता है कि निम्न में से कौन सा ग्रह है जहां पर पश्चिम से सूर्योदय होता है। तो ऐसे दो ग्रह हैं आठ में से, और उन दोनों का नाम आपको याद रखना है जो कि है शुक्र और यूरेनस। तो यूरेनस जिसे हिंदी में हम अरुण ग्रह कहते हैं, वो यहाँ पर यानी शुक्र में और यूरेनस ग्रह में जो आपको सूर्योदय है वो पश्चिम दिशा से होता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि ये पश्चिम पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी व्यक्ति की लार में लार एमाइलेज की हीनता है तो उस व्यक्ति की मुख गुहा में बाधित होने वाली प्रक्रिया निम्नलिखित में से कौन सी होगी? तो देखिए घुमाकर एक स्टोरी फॉर्म में क्वेश्चन पूछा गया है और सीधा सा क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि जो हमारे लार का एमाइलेज एंजाइम होता है उसका कार्य क्या होता है। तो हमारी लार में एमाइलेज एंजाइम पाया जाता है जिसका काम होता है स्टार्च का शर्कराओं में परिवर्तन, और इसकी अगर हमारे लार में क्या हो जाएगी, हीनता हो जाएगी, तो जो प्रक्रिया हमारी बाधित होगी वो होगी स्टार्च का शर्कराओं में परिवर्तन नहीं हो पाएगा, क्योंकि हमारे जो भोजन का पाचन है वो हमारी मुख गुहा से ही स्टार्ट हो जाता है, यानी लार से ही उसका पाचन स्टार्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश के प्रकीर्णन की विधि देखी जा सकती है जब प्रकाश, यानी किससे प्रकाश गुजरे तब हम प्रकीर्णन की विधि देख सकते हैं। तो साबुन के बुलबुले से गुजरता है, ये हमारा कथन सही है यहाँ पर। फिर सीडी की सतह पर पड़ता है, तो ये सही नहीं है, यहाँ पर हम प्रकीर्णन को नहीं देख सकते। वर्षा की बूंदों से जब गुजरता है प्रकाश तब हम इसका प्रकीर्णन देख सकते हैं, और चमकते कंचों पर फोकसित होता है तब भी हम इसका जो प्रकीर्णन है वो हम देख सकते हैं। तो सही आंसर होगा थर्ड नंबर ए, सी और डी। तो ए सी डी में हमको प्रकीर्णन की जो घटना है वो देखने को मिलेगी। निम्न में से सही कथन चुनिए, तो सही कथन आपको यहाँ पर चुनना है। तो देखिए सबसे पहले है स्थैतिक घर्षण सर्पी घर्षण से कम होता है, ये कथन हमारा गलत है क्योंकि जो स्थैतिक घर्षण है ये सर्पी घर्षण से अधिक होता है। लोटनिक घर्षण सर्पी घर्षण से अधिक होता है, ये भी हमारा कथन कथन यहाँ पर गलत है। फिर आता है स्थैतिक घर्षण सर्पी घर्षण से कम परंतु लोटनिक घर्षण से अधिक होता है, ये भी गलत है। सही आंसर होगा फोर्थ नंबर, सर्पी घर्षण लोटनिक घर्षण से तो अधिक होता है परंतु स्थैतिक घर्षण से कम होता है। तो ये बात आपको याद रखनी है, जो सर्पी घर्षण या जिसे हम इंग्लिश में फ्रिक्शन कहते हैं वो लोटनिक से तो अधिक होता है लेकिन स्थैतिक घर्षण से कम होता है। अगला क्वेश्चन है, कोई छात्र क्षीण ध्वनि का प्रबल ध्वनि में परिवर्तन करना चाहता है तो उसमें निम्नलिखित में से किस एक की वृद्धि करनी चाहिए? यानी कोई ध्वनि क्या है, क्षीण ध्वनि है और उसे हमें क्या बनाना है, प्रबल ध्वनि बनाना है, तो फिर हम किस में वृद्धि करेंगे, आयाम में, उसकी आवृत्ति में, या उसकी चाल में, या तरंग दैर्ध्य में। तो अगर देखिए हम बात करें तो इसका एक फॉर्मूला होता है, यानी सीधा सा संबंध होता है प्रबलता समानुपाती ए स्क्वायर, यानी कि प्रबलता समानुपाती होती है किसके, आयाम स्क्वायर के समानुपाती होती है। तो अगर हमको क्षीण ध्वनि को प्रबल करना है तो फिर हम यहाँ पर किसे बढ़ाएंगे, हम ध्वनि के आयाम को बढ़ाएंगे, और जब हम आयाम को बढ़ाएंगे तो उससे समानुपाती रिलेशन होता है प्रबलता का, तो वो भी यहाँ पर बढ़ जाएगी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से जंतु कोशिका के चार घटक हैं? तो आपको बताना है जंतु कोशिका के घटक कौन कौन से हैं। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन एलिमिनेट करेंगे आप, और दो कोशिकाएं यानी हमारी एक पादप कोशिका होती है पेड़ पौधों की और जंतु कोशिका होती है। तो देखिए पादप कोशिका में पाए जाते हैं हरित लवक, तो ये दो ऑप्शन तो हमारे होंगे नहीं क्योंकि ये इनमें हरित लवक पाया जाता है जो कि जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता। और यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा फर्स्ट नंबर, कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव्य, केंद्रक और रिक्तिका। ये जो चार संघटक हैं ये आपके जंतु कोशिका में पाए जाने वाले घटक हैं। अगला क्वेश्चन है, ओजोन के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो देखिए ओजोन के बारे में हम आपको पढ़ा चुके हैं इन्वायरमेंट की क्लासेस, यानी कई सारी क्लासेस हमने इन्वायरमेंट स्टडीज़ के लिए हुई हैं और उसमें हमने आपको ओजोन के बारे में डिटेल में बताया था। उसी से जुड़े हुए चार कथन यहाँ पर दिए हुए हैं। तो देखिए ओजोन वायुमंडल के उच्चतर स्तर पर ऑक्सीजन पर पराबैंगनी किरणों की क्रिया से बनती है। तो देखिए ओजोन का सूत्र होता है O3 और ऑक्सीजन पर पराबैंगनी किरणों की क्रिया से बनती है, ये बात हमारी बिल्कुल सही है। फिर है यह सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी विकिरणों से हमारी सुरक्षा करती है, तो ये भी बात सही है। ओजोन ऑक्सीजन से भिन्न नहीं है, तो ये जो कथन है हमारा ये गलत हो गया क्योंकि ओजोन ऑक्सीजन से भिन्न है। ऑक्सीजन का सूत्र होता है O2 और ओजोन का होता है O3। Ozone का ऑक्सी ऑक्सीजन में अपक्षरित होना रासायनिक अभिक्रिया नहीं है, तो ये भी सेंटेंस हमारा गलत है। तो दो ही सही हुए, यानी ए और बी यहाँ पर सही आंसर होगा।
यानी चार कथनों में ए और बी ही हमारे यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है, जैव विविधता के बारे में नीचे दिए गए कथन पर विचार कीजिए। तो देखिए, यह सघन वनों में अधिकतम होती है। तो देखिए, जहां पर भी वन अधिकतम होंगे यानी वन सघन होंगे, वहां पर जैव विविधता भी अधिक पाई जाएगी। तो ये सेंटेंस हमारा सही है। यह किसी दिए गए क्षेत्र में पाए जाने वाले केवल प्राणी जातों की विभिन्न स्पीसीज का उल्लेख करती है। तो ये बात हमारी गलत है, क्योंकि जो जैव विविधता होती है उसमें आपके पेड़ पौधे भी शामिल होते हैं और जो भी आ, हम ये कह लें अदर जो स्पीसीज हैं वो भी यहाँ पर शामिल होती हैं। यह किसी दिए गए क्षेत्र में उपस्थित एक विशेष स्पीसीज की व्यष्टियों की कुल संख्या का उल्लेख करती है। तो ऐसा नहीं है, किसी एक विशेष स्पीसीज की यहाँ पर संख्या का उल्लेख नहीं किया जाता जैव विविधता में। इसमें हमारी कई सारी जो स्पीसीज हैं वो शामिल होती हैं। तो वही सेंटेंस देखिए फोर्थ में कहा गया, या किसी दिए गए क्षेत्र में उपस्थित विभिन्न जीवों का उल्लेख करती है। तो ये कथन हमारा सही है, यानी सही आंसर होगा ए और डी। तो ए और डी यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तीन पेट्रो रसायनों के समूह को निरूपित करता है? देखिए निम्नलिखित में से कौन कौन से पेट्रो रसायन हैं, तो इनमें आपका जो पेट्रो रसायन है वो है अपमार्जक, स्नेहक तेल और कोलतार। ये आपके पेट्रो रसायन की श्रेणी में आते हैं। अगला क्वेश्चन है, आपके पास कोई ईंट है जिसकी लंबाई एल और चौड़ाई बी और ऊंचाई एच है। यदि आप इसे एक मेज पर इस तरह रखें कि हर बार भिन्न फलक मेज के पृष्ठ को स्पर्श करे तो तीन विभिन्न प्रकरणों में यह ईंट समतल पृष्ठ पर आरोपित होगी, किस प्रकार से? तो देखिए यहाँ पर जो होगा वो होगा समान प्रणोद परंतु विभिन्न दाब, ये आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर टेबल फॉर्म में दिया हुआ है और आपको बताना है नीचे दी गई तालिका में सम, उस समूह को चुनिए जिसमें किसी पुष्प के पुंकेसर और स्त्री केसर के सही भाग दिए गए हैं। तो पुंकेसर और स्त्री केसर के सही भाग कौन-कौन से होते हैं? तो यहाँ पर जो आपका आंसर सही होगा वो होगा थर्ड नंबर, यानी परागकोश तंतु आपके पुंकेसर के भाग हैं और अंडाशय बाह्य दल और वर्तिकाग्र ये आपके स्त्री केसर के भाग हैं। तो सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा थर्ड नंबर, तो थर्ड यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, जठर ग्रंथियों द्वारा स्रावित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से आमाशय के आंतरिक सतह को सुरक्षा कौन प्रदान करता है? तो देखिए जब भोजन हमारा जाता है किसमें, आमाशय में, तो आमाशय में जो जठर ग्रंथियां होती हैं उनके द्वारा जठर रस का स्रावण किया जाता है और उसी उससे यानी जो भी जीवाणु होते हैं उनको नष्ट करने के लिए एच सी एल अम्ल का भी स्राव किया जाता है जठर ग्रंथियों के द्वारा। लेकिन इससे, क्योंकि ये एक अम्ल है, तो इससे किसको, आमाशय को भी हानि पहुंच सकती है। इसके लिए जो आंतरिक सतह होती है उसको सुरक्षा कौन प्रदान करता है? तो इसे सुरक्षा प्रदान करने वाला होता है म्यूकस। और म्यूकस इसे हम हिंदी और इंग्लिश में सेम ही पढ़ते हैं, लेकिन हिंदी में इसे क्या कहते हैं? इसे हम श्लेष्मा कहते हैं। तो आप इस क्वेश्चन की इंग्लिश भी यहाँ पर देख लें, ये आप देख सकते हैं ऊपर इंग्लिश में क्वेश्चन दिया हुआ है और यहाँ पर आपको म्यूकस। तो जब आपको हिंदी बहुत ज़्यादा कठिन लगे, समझ में ना आए, तो आप उस क्वेश्चन की इंग्लिश भी अपने एग्जाम में देख सकते हैं। आप शायद इंग्लिश में समझ जाएं, क्योंकि बायोलॉजी में हो या हमारी Science में हो, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम इंग्लिश में ही पढ़ते हैं, हिंदी पढ़ते हुए भी। तो यहाँ पर देखिए म्यूकस सही आंसर होगा, और जिसे हिंदी में हम क्या कहते हैं, श्लेष्मा कहते हैं। अगला क्वेश्चन है फिर यहाँ पर, किसी घास के पौधे को उखाड़ने के पश्चात एक छात्र उसकी जड़ों और पत्तियों का प्रेक्षण करके अपने प्रेक्षणों को इस प्रकार से नोट करेगा। तो देखिए यहाँ पर घास की बात की गई है, यानी घास को आपने घास के पौधे को उखाड़ा और उसमें जो जड़ें दी हुई हैं, तो आपको बताना है वो किस प्रकार की जड़ें होंगी और किस प्रकार की जो पत्तियां हैं वो आपको घास में देखने को मिलेंगी। देखिए घास में जो जड़ें पाई जाती हैं वो पाई जाती हैं रेशेदार जड़ें। तो रेशेदार जड़ें पाई जाती हैं तथा समांतर सिरा विन्यास आपको देखने को मिलता है। घास के पौधे को अगर आप देखेंगे तो उसमें रेशेदार, अब घास के पौधे को जब उखाड़ेंगे तो वहाँ पर रेशेदार सड़ें जड़ें जो है वो आपको देखने को मिलेगी और समांतर सिरा विन्यास आपको पत्तियों में देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, सही कथन चुनना है चार में से। तो सोडियम और फास्फोरस दोनों को केरोसिन में संचित किया जाता है, तो ये कथन गलत है। तो देखिए सबसे पहले हम आपको बता दें सोडियम और फास्फोरस की बात यहाँ पर की गई है। तो सोडियम, और कल ही ये क्वेश्चन हमने यानी पिछली क्लास में पढ़ा था Science की, कि सोडियम को हम रखते हैं केरोसिन ऑयल में, जिसमें उसमें कोई भी क्रिया ना हो, यानी विस्फोट हमको देखने को ना मिले। उसके अलावा जो फास्फोरस है इसे हम रखते हैं किसमें, जल में। तो ये दो जो कथन है वो आपको याद रखने हैं और इसी से जुड़े हुए चारों कथन दिए हुए हैं। तो देख सकते हैं कौन गलत है कौन सही है। सोडियम फास्फोरस दोनों को केरोसिन में गलत हो गया, सोडियम और फास्फोरस दोनों को जल में, ये भी गलत है। सोडियम को केरोसिन में तथा फास्फोरस को जल में संचित किया जाता है, यही ऑप्शन हमारा सही है। सोडियम को केरोसिन में तथा फास्फोरस को वायु में संचित किया जाता है, ये भी हमारा यहाँ पर गलत हो गया। अगला क्वेश्चन है, आर्द्र वायु में लंबे समय तक रखे जाने पर कॉपर के बर्तनों की बाहरी पृष्ठ पर फीकी हरी परत बन जाती है, यह हरा पदार्थ क्या होता है? तो देखिए अगर आप नमी में बहुत ही लंबे समय तक जो कॉपर के हमारे बर्तन होते हैं, या जिसे हिंदी में हम तांबा कहते हैं, तांबे के जो बर्तन होते हैं उनकी बाहरी पृष्ठ पर फीकी हरी परत बन जाती है, या हरा पदार्थ क्या होता है आपको बताना है।
तो देखिए ये जो हरा पदार्थ आपको देखने को मिलता है ये होता है पूरी तरीके से जो सी यू सी ओ थ्री यानी कि कॉपर कार्बोनेट, उसके अलावा कॉपर हाइड्रोक्साइड आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो copper carbonate plus C U C O three plus C U O H का होल ट्वाइज ये है जो है, ये इसकी वजह से ही वो जो हरी परत है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। अगला क्वेश्चन है, मृदा में पोषक समृद्धि अथवा पुनः पूर्ति करने के लिए क्रियान्वित किया जाने वाले क्रियाकलाप क्या हैं? यानी कोई मृदा है यानी मिट्टी है, उसमें पोषक समृद्धि करनी है, यानी जो पोषक तत्व हैं उनको यहाँ पर बढ़ाना है, उनकी वृद्धि करनी है और उस भूमि को या उस मृदा को पुनः पूर्ति करना है, तो कौन-कौन सा जो क्रियाकलाप है वो यहाँ पर अपनाया जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें तो हम फसल चक्रण यहाँ पर करेंगे। फसल चक्रण का मतलब ये होता है कि एक फसल के बाद दूसरी फसल हम वहाँ पर फसल चक्रण करेंगे और फिर हम खाद डालेंगे जिससे जो पोषक तत्व हैं वो वहाँ पर मिल जाए। फिर हम उर्वरक डालेंगे जिनमें आपका नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम होता है उर्वरक में, तो ये उर्वरक हम वहाँ पर डालेंगे तो वो जो भूमि है उसमें पोषक तत्वों की क्या होगी, वृद्धि होगी, वहाँ पर वृद्धि देखने को मिलेगी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा चार रबी फसलों का समूह है? तो रबी फसलों का समूह आपको बताना है। तो देखिए रबी की फसल होती है, एक हमारी खरीफ की फसल होती है और एक हमारी जायद की फसल होती है। तो जायद की फसल में तो आपके आ जाते हैं तरबूज, खरबूजा, ये भी जो हैं ये हमारे सब जायद की फसल में आते हैं। और यहाँ पर आपको बताना है कौन से जो चार फसलें दी गई हैं वो आपकी र, रबी की फसल हैं। देखिए खरीफ की फसल में आपका जो फेमस है वो है यहाँ पर धान और रबी की फसल में गेहूँ, ये आप सिंपली जानते हैं, तो उन्हीं से आप ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं। देखिए इसमें आपका धान हो गया तो ये तो रबी की फसल होगी नहीं, इसमें भी धान हो गया, ये भी आपकी यानी कि रबी की फसल नहीं होगी। तो सबसे जो पहला आंसर है वही यहाँ पर सही होगा, चना, सरसों, मटर, गेहूँ, ये चारों आपकी रबी की फसल हैं। उसके अलावा बात करें अगर हम धान और सोयाबीन की, तो धान या सोयाबीन, उसके अलावा मूंगफली, ये सभी आपकी कौन सी फसल हैं, ये आपकी खरीफ की फसल हैं। तो इसीलिए सारे ऑप्शन गलत होंगे। पहला ऑप्शन सही होगा, चना, सरसों, मटर, गेहूं, ये आपकी रबी की फसलें हैं। अगला क्वेश्चन है, कोई कार अपनी पहली यात्रा वी वन चाल से और शेष आधी यात्रा वी टू चाल से तय करती है और उस कार की समस्त नेट चाल क्या होगी? तो देखिए चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय होता है। और यहाँ पर जो पहली आधी यात्रा है वो तो यहाँ पर तय की गई है वी वन चाल से और दूसरी वी टू चाल से। तो इसका एक सीधा सा और सिंपल सूत्र आपको याद रखना है। इसका डायरेक्ट सूत्र होता है two V one V two upon V one plus V two.
तो ये आपको याद रखना, ये डायरेक्ट सूत्र होता है औसत चाल निकालने का। तो ये हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे Science से रिलेटेड जो कि हमने यहाँ पर डिस्कस किए। और इस प्रकार से जो Science की क्लासेज हैं और साथ ही साथ एसएसटी की क्लासेस भी बीच बीच में आती रहती हैं, तो दोनों ही यहाँ पर हम मैनेज करके चल रहे हैं, यानी Science की भी क्लास होती और आपकी एसएसटी सेक्शन की भी क्लास होती रहे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में न्यू इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ, और तब तक के लिए धन्यवाद।